नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस साइट का जो वीडियो देख रहे हैं, यहाँ पे अभी plastering का काम चल रहा है और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि एक रूम को प्लास्टर करने में कितना खर्चा होता है, जिससे आपको अंदाज़ा लग सके कि आखिरकार आप अगर plastering करवाने जा रहे हैं तो उससे पहले एक चीज़ का ध्यान देंगे दोस्तों कि plastering से पहले ही जितने भी कंसील्ड पाइपिंग है, जैसे कि आपका प्लम्बिंग का काम हो या फिर दोस्तों इलेक्ट्रीशियन का जो काम है पाइप बिछाने का, वो कम से कम पाइप बिछवा ले दोस्तों। तार बाद में खींचना है, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पाइप पहले डलवा ले plastering से। उसके बाद दोस्तों जिस तरह से देख सकते हैं यहाँ पे plastering का काम चल रहा है, तो प्लास्टर दोस्तों बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करवानी चाहिए, एक चीज़ का ध्यान देंगे आप तो 10 से 12 एम एम का जो प्लास्टर है वो दीवार में काफ़ी सही रहता है दोस्तों, अंदर की दीवार में, ठीक है। आधा इंची का जो प्लास्टर है उसको अच्छा माना जाता है। सीलिंग जो छत का plastering है दोस्तों, उसमें थोड़ी सी मोटाई कम रखी जाए, 8 से 10 एम एम रखी जाए तो काफ़ी अच्छा माना जाता है। वैसे ही है दोस्तों labour और साथ ही साथ दोस्तों मिस्त्री की स्किल पे डिपेंड करता है कि वो आपके जो plastering है उसकी मोटाई वो कितना रख पाते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों बाहरी जो दीवार है उसको थोड़ा सा 12 से 14 एम एम की मोटाई रखनी चाहिए। बाहरी दीवार की थोड़ी सी मोटाई दोस्तों ज़्यादा रखनी चाहिए ताकि आपका जो पानी का सीपेज वगैरह है उसकी परेशानी आपको ना हो। एक चीज़ का आपको ध्यान देना है, आपको plastering करने से पहले दोस्तों बालू को अच्छी तरीके से जो जाली आती है, जाली के मदद से दोस्तों आपको छान लेना है ताकि आपका जो फाइन पार्टिकल है वही सिर्फ रहे और साथ ही साथ दोस्तों जो मोटा वाला बालू है वो आपको उसी झरने से दोस्तों बाहर की तरफ निकल जाए। तो इस तरीके से ये चीज़ें तो आप भी जानते होंगे। अब बात कर लेते हैं कि खर्चा कितना आता है। दोस्तों अगर बात कर ली जाए, एक मान लीजिए कि 10 बाई 10 का एक मान लीजिए आपका रूम है, bedroom है, तो उसमें पहली बात तो 4 दीवार होंगी, ठीक है, तो मतलब कि हमें 400 स्क्वायर फीट लेना है और एक हमारा छत होगा तो छत भी मान लीजिए कि 100 स्क्वायर फीट है, तो 500 स्क्वायर फीट हमें दोस्तों मान लीजिए कि अगर हमें plastering करनी है तो उसमें से हमें माइनस करना होगा ओपनिंग। जैसे कि इस घर के लिए देख सकते हैं दोस्तों, इस रूम में दो दो खिड़की खोला गया है चार बाई चार का, उसको माइनस करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे दरवाज़ा के लिए छोड़ा गया है, साढ़े तीन फीट का दरवाज़ा है। उसके बाद दोस्तों स्टोर रूम के लिए जो ओपनिंग है उसको खोला गया है। तो उन सभी चीज़ को माइनस करने के बाद में दोस्तों एक चीज़ आपको बता दूं कि 10 बाई 10 का अगर आपको एक रूम है, ठीक है, तो मान लीजिए एक दीवार 10 बाई 10 का मतलब 100 स्क्वायर फीट जो plastering करने में मटेरियल लगेगी उसकी मैं आपको जानकारी देता हूं दोस्तों, उससे आप कैलकुलेट कर पाएंगे। तो लगभग लगभग दोस्तों अगर एस्टिमेट लिया जाए तो आपको एक दीवार को करने में एक बोरी cement दोस्तों खपत होगी, ठीक है। तो आपके पास कितना दीवार है, 4 दीवार है, तो 4 बोरी cement तो ऐसे हो गई, एक छत के लिए 5 बोरी cement हो गई दोस्तों।
लेकिन आप एक चीज़ का ध्यान देंगे कि आपको खिड़की और दरवाजे को जो है वो plastering नहीं करनी है। लेकिन उसके एडिशन में दोस्तों आपको क्या करना है कि सीमेंट का घोल लगाना है। तो उन सब में भी दोस्तों अच्छे खासे सीमेंट की खपत हो जाती है। तो जितना हमारा दीवार का ओपनिंग है, जैसे खिड़की है, दरवाज़ा है, उनको दोस्तों ले लेंगे कि उसमें जितना सीमेंट लगना था वो हमारे सीमेंट घोल में लगेंगे। तो इस तरह से अगर आप दोस्तों यहाँ पे सिस्टम बैठाएंगे तो आपको लगेगा दोस्तों कि एक रूम को plastering करने में पाँच बैग दस बाई दस का अगर है तो पाँच बैग दोस्तों सीमेंट आपको लगना ही लगना है। अगर फर्श की दोस्तों ढलाई करवाएंगे तो उसके लिए अलग आपको दो से सवा दो बोरा दोस्तों अलग से आपको सीमेंट लगेंगे। तो ये सब चीज़ें बहुत ही प्रैक्टिकली मैं जानकारी दे रहा हूं दोस्तों, जो साइट पे जितनी लग रही है उसी चीज़ को मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों। हाँ, एक चीज़ का और ध्यान देंगे आप, अगर आपको plastering मजबूत करनी है तो आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि आपका जो सीमेंट सैंड का रेशियो है वो आपको सही रखनी है। मान लीजिए जो सीलिंग है, जो छत का निचले पार्ट है दोस्तों, उसको अगर आप plastering करने वाले हैं तो वो थोड़ा सा रिस्की रहता है, चूँकि उसमें अगर सही तरीके से आपने सीमेंट वगैरह नहीं दिया है तो उसमें क्या होता है दोस्तों कि वो झड़ता है, ठीक है। तो इसलिए आपको जो छत वाले पार्ट है उसकी अगर आपको मसाला मोटार बनाने की कही जाए तो उसमें आपको दोस्तों कम से कम एक चार का रेशियो रखना है, मतलब एक बोरी सीमेंट में चार बोरी आपको जो है वो, अ, अ, बालू यानी कि सैंड मिलाने हैं। और साथ ही साथ दोस्तों अगर बात कर लीजिए नॉर्मल दीवार की तो आप एक पाँच से भी आसानी से कर सकते हैं। बाहरी दीवार के plastering के लिए भी दोस्तों आप जो है वो एक पाँच का आसानी से दोस्तों वहाँ पे रेशियो का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों जानकारी आपको। labour cost की अगर बात की जाए दोस्तों तो दो मिस्त्री जो है वो ऑन एन एवरेज एक रूम में, अगर अलमीरा वगैरह भी है तो एक रूम में दोस्तों कम से कम मेरे ख्याल से दो मिस्त्री दोस्तों लग ही जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसी प्रकार से, और एक मिस्त्री पे आपको एक labour रखना ही होगा plastering में, तो दो मिस्त्री और दो labour का खर्चा अपने अकॉर्डिंग दोस्तों आप जहाँ पे रहते होंगे उस एरिए का जो है वो रेट आप देख लीजिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये चीज़ें आपको जो है वो आ, अच्छी लगेगी और आप दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे। तो इसी उम्मीद के साथ मैं लेना चाहता हूँ आप लोगों से विदा। तो फिर मिलते हैं, नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।